अगर आप भी एक नए फार्मर हो और फार्म शुरू करना चाहते हो और आप भी इसी बात से बहुत ज़्यादा परेशान हो कि किस चीज़ को करने से हमें ज़्यादा प्रॉफिट होगी, मुर्गी पालन तो हम कर ही लेंगे लेकिन उसको अंडे के लिए पालना सही होगा या फिर मीट के लिए पालना सही होगा, किसमें हमें ज़्यादा प्रॉफिट दे जाएगी। तो आज की वीडियो फ्रेंड्स शुरू से लेके लास्ट तक देखिएगा। आज की वीडियो में मैं इसी बात पर जो है पूरी बात बताने वाली हूँ कि किस चीज़ को करने से हमें ज़्यादा प्रॉफिट होता है। मैं भी एक नई ही फार्मर हूँ लेकिन मेरा जो है छः महीने का एक्सपीरियंस हो चुका है और अभी भी मैं यही सोचती हूँ कि किस चीज़ को करने से हमें ज़्यादा प्रॉफिट होता है। इंसान चाहे किसी भी उम्र में हो या फिर किसी भी बिजनेस में हो, हमेशा वो आगे बढ़ने के बारे में सोचता रहता है और यही सोचता है कि किस चीज़ को करने से हमें ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को एकदम लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और जहाँ कहीं भी होंगे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे। तो गाइस जैसा कि मैंने कहा कि जो नए फार्मर लोग आ रहे हैं वो यही सोच रहे हैं कि हम किस चीज़ का किस चीज़ के लिए फार्मिंग करें। जैसे कि हम मुर्गी तो ले रहे हैं, सोनाली का ले या फिर बॉयलर वाला ले या फिर कड़कनाथ ले या फिर डबल एफ जी ले, आप जो भी ले रहे हो, ठीक है ना। लेकिन हर चीज़ में ये चीज़ देखी जाती है कि आप उसको अंडे के लिए पाल रहे हो या फिर मीट के लिए पाल रहे हो, किस चीज़ में आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगी। तो देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप अंडे के लिए पाल रहे हो तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा, लेकिन अंडा जो है आपको ज़्यादा प्रॉफिट दे जाएगी। क्यों दे जाएगी कि ये जो सोनाली बर्ड्स हम पालते हैं ये लगभग ना डेढ़ से लेके दो साल तक आपको अंडा देती है, लेकिन ये अंडा कब देती है? ये छः महीने पर आ जाती है, तब जाके ये अंडे पर आती है। तो आपको जो है छः महीने का इंतज़ार करना होगा। तो बहुत ही सिंपल सा जो है ये बात है कि आप छः महीने तक इंतज़ार कीजिए, उसके बाद आपको पर डे अंडा जो है देखने को मिलेगा और पर डे आपको इनकम होगी। लेकिन ये हम जैसे सभी फार्मर के लिए ये सब नहीं हो सकता है संभव। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि हमारे पास इन्वेस्ट के लिए इतने पैसे नहीं होते हैं कि हम छः महीना तक उसको क्या खिलाएं, क्या खिला खिला के रखें। एक दो मुर्गी मुर्गियां तो है नहीं कि चलो बचा कुचा खाना से ही उसका पेट भर जाए। पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार तक बड़े बड़े जो फार्मर हैं वो लोग करते हैं। तो क्या इतने मुर्गियों का संभव है कि आप बचा कुचा खाना से उसका पेट भर पाओगे? लेकिन हाँ, आप अगर कर पा रहे हो, आपके पास उतना जो है मतलब इन्वेस्ट के लिए अगर पूंजी है, पैसे हैं, तो फिर आप अंडे पर ही करो, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगी। अंडा बेचने के, अंडा से जो आप कमाओगे सो तो कमाओगे ही, लेकिन जो मीट का जो बात होगी तब आप लास्ट में जब मुर्गी अंडा देना बंद कर देगी तब आप उसको मीट के लिए भी उसको बेच सकते हो और आप नुकसान में नहीं रहोगे। उसको हर तरीके से आप यूज में ले सकते हो।
और एक बात जो है मैं हमेशा बताती भी हूँ हर वीडियो में और आज की वीडियो में भी मैं ये चीज़ बताऊँगी कि अगर आप अंडे के लिए पाल रहे हो तो आप सिर्फ और सिर्फ दाने से ना पालें, आप कोशिश करें कि उसको फ्री रेंज में पालें, क्योंकि दाना खाने से मुर्गियों का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और फिर अगर वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर मुर्गियाँ अंडा जो है कम देती हैं। तो हमेशा इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा और उसको जो है जितना हो सके घर का बना खाना दीजिए या फिर फ्री रेंज में उसको फ्री एरिया में छोड़ दीजिए, अपने घूम घूम के वो अपना पेट पाल लेती है। और ऐसे में अगर आप उसको अंडे से, अंडे के लिए रख रहे हो तो फिर आपको तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा, क्योंकि ना ही उसके खाने में कोई खाने का कोई कॉस्ट पड़ा और ना ही शुरू शुरू में तो देना ही पड़ेगा जो प्री स्टार्टर वगैरह होता है, क्योंकि तब वो बहुत ही छोटे होते हैं, बहुत ही नाजुक होते हैं, ज़रा सी इधर उधर होने से ही वो जो है उसको नुकसान हो जाती है। तो इस वजह से शुरू में आपको दाना ही देना है, फिर बाकी जो मेडिसिन है उसको आपको टाइमली एकदम देना है, उसमें किसी तरह का जो है आप मैनेज मत कीजिएगा, उसको एकदम सही से समय पर दीजिएगा। फिर चाहे उसको आप अंडे के लिए करो या फिर मीट के लिए करो। हम जैसे लोग, हम लोग अंडे पर क्यों नहीं रखते हैं मुर्गियों को? भाई हम लोग जो है, मैं कई बारी बता चुकी हूँ कि मेरे पास इन्वेस्ट के लिए पूंजी उतना नहीं है, मैं कहीं से लेके किसी तरह से मैंने फार्मिंग शुरू की है, तो इसीलिए मैं अभी जो है मीट के प्रॉपर से ही पाल रही हूँ, लेकिन आगे जो है मैं उसको अंडे पर ही रखने वाली हूँ। क्यों? क्योंकि भाई मैं भी तो फार्मर हूँ, मुझे भी तो ज़्यादा फ़ायदा चाहिए ना। मीट के लिए मैं इसीलिए पा रही हूँ क्योंकि अभी जो है मुझे तुरंत रिजल्ट चाहिए और दो महीने बाद बाद में अगर आप मीट के लिए पाल रहे हो तो उसको सेल कर सकते हो, लेकिन अंडे के लिए अगर पालोगे तो फिर उसको छः महीने रखना ही पड़ेगा, तभी जो है आपकी इनकम शुरू होती है। तो बस इसी टॉपिक को जो है मुझे आज आप लोगों से शेयर करनी थी, इस बात को क्लियर करना था, क्योंकि बहुत सारे मेरे भाई बहन हैं जो कि फार्मिंग से जुड़ना चाहते हैं और ये वो लोग यही सोच रहे हैं कि अंडे से ज़्यादा कमाई होता है तो फिर हम उसको दो महीने बाद क्यों बेचें। ये बात भी सही है, क्यों बेचें? अगर आप चला सकते हो तो बिल्कुल चलाओ, कोई बेचने की ज़रूरत नहीं है, उसको अंडे के लिए ही पालो, क्योंकि अंडा तो मुर्गी का अंडा वैसे भी बहुत अच्छे दाम पर बेचे जाते हैं। और अगर आप बड़े मात्रा में करते हो तो फिर आप किसी हैचर से भी बात कर सकते हो, वो लोग आपके सारे अंडे जो है उठा लेते हैं एक साथ में, आपको किसी तरह का नुकसान नहीं होगा। अगर आप में से कोई लोग जैसे कि फार्मिंग कर रहे हो और अगर आप लोग नहीं बेच पा रहे हो, फिर चाहे मुर्गे मुर्गियाँ हो या फिर अंडे हो, तो आप लोग मेरे से सीधा जो है कांटेक्ट कर सकते हो। मैं मैं मतलब मैं कोशिश करूँगी कि आपका जो भी माल है, फिर वो मीट का हो या फिर अंडे का, तो मैं कोशिश करूँगी कि वो सेल हो जाए। मुझसे जितना हो पाएगा मैं ज़रूर मदद करूँगी। तो आज की वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर चैनल पे न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला घंटी को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो का एंड करती हूँ। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।